हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल में। और आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि आ, मुझे Gulliver की यात्रा वाला वीडियो डालें प्लीज़, ये वाला चैप्टर का वीडियो डालें। तो मैं आज आपके लिए ये वाला चैप्टर लेकर आई हूँ आपकी ही डिमांड पर। तो गाइज़ मुझे पता है कि आ, आप लाइक ज़रूर करेंगे और शेयर तो ज़रूर करेंगे। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। तो उससे पहले देखिए चैप्टर का हमारा क्या नाम है, Gulliver की यात्रा। हाँ, ये यात्रा वृत्तांत वृत्तांत है, यात्रा के विषय में है ये कहानी। हाँ, आज जिसको आज हम पढ़ने जा रहे हैं। तो चलिए आइए हम स्टार्ट करते हैं। तो मेरा नाम Gulliver है, जो मतलब जो बता रहा है कहानी उसका नाम Gulliver है। हाँ, जिसके साथ ये घटना घटी है। हाँ, मैं एक जहाज़ पर नौकरी करता था। मुझे कई लंबी लंबी यात्राएँ करनी पड़ती थी। वो जो Gulliver था उसको बहुत सारी यात्राएँ करने को मिलता था, क्योंकि जो है जो नाव चलाते हैं लोग उनको बहुत सारी यात्राएँ करनी पड़ती थी। एक बार मैं दक्षिणी सागर से पूर्वी द्वीप समूह की ओर जा रहा था कि अचानक हमारा जहाज़ तूफान में फंस गया और चकनाचूर हो गया। एक बार जो है जो Gulliver है वो दक्षिणी सागर में जा रहा था, दक्षिणी सागर से पूर्वी द्वीप समूह की ओर जा रहा था। हाँ, और अचानक से तूफान तूफान आ गया। हाँ, कभी कभार ऐसा होता है कि जो है जब जब लोग तूफान आ जाता है, कोई कोई जो फंस भी जाता है उस तूफान में, तो Gulliver के साथ वैसा हुआ। तो Gulliver उस तूफान में फंस गया फंस गया और उसका जो जहाज़ था वो चकनाचूर हो गया। ईश ईश्वर की कृपा से मैं तैर कर किनारे पर आया और बहुत थकान के कारण वहीं ज़मीन पर लेट गया। और ईश्वर, उसने कहा, वो कह रहा है कि जो है ईश्वर की कृपा हुई उस पर कि जो है वो तैर तैर कर पानी में तैर तैर के किनारे पर आ गया किसी पे, तो जो है थक गया होगा, थक गया था वो। और बहुत थक थकने के कारण वो किसी मतलब उसको पता नहीं था मैं कहाँ हूँ, तो वो जो है किनारे पर आकर लेट गया, ज़मीन पर लेट गया। मुझे गहरी नींद आ गई, उसे बहुत ज़्यादा गहरी नींद आ गई। जब मेरी नींद खुली तो मैंने अपने आप को पतले पतले धागों से बंधा हुआ पाया। उसने जब वो जब उठा तब उसको तो पता नहीं था कि जो है कहाँ आ गया वो, तो जो है वो उस जब वो उठा तब जो है उसने देखा कि जो मैं पतले पतले धागों से बंधा हुआ हूँ। जैसे मतलब चींटी होती है, चींटी के जो जो वो होता है रील का जो धागा होता है वो एकदम क्या होता है रस्सी की तरह होता है, रस्सी की तरह होता है और हम लोग के सामने एक धागा होता है। तो वैसे ही यहीं पर है, है। तो यहाँ पे चींटी की बात नहीं हो रही है, यहाँ कुछ और बात हो रही है। बंधा हुआ पाया। मैं कुछ समझने की कोशिश कर ही रहा था कि कोई चीज़ मेरे पैरों पर रेंगती रेंगती मेरी छाती पर आ खड़ी हुई। वो कोशिश कर ही रहा था समझने की कि ये क्या है क्या है, कहाँ आ गया, कि कोई चीज़ जो है उसके पैरों से रेंगती रेंगती मतलब उसे लगा कि जो है कोई रेंगता हुआ आ रहा है मतलब ऐसे नहीं कीड़े जो चलते हैं रेंगते रेंगते मतलब वैसा उसको लगा पैरों से जो रेंगता रेंगता आ रहा है और मेरी छाती पर खड़ी हुई है। यह एक मानव आकृति थी। वो क्या थी? एक मानव आकृति थी जिसकी लंबाई लगभग आठ इंच थी। मतलब एक मानव का आकार था मतलब उसका मतलब हम लोग की तरह मानव ही था मतलब इंसान ही था वो, लेकिन उसकी जो लंबाई थी वो आठ इंच थी। आप स्केल से भी नाप के नाप के देख सकते हो, वो उसकी उसकी लंबाई जो है आठ इंच थी। तो देखिए, आठ इंच थी। कुछ देर बाद मैंने पाया कि मेरे शरीर पर उसी, मेरे शरीर पर, देखिए, कुछ देर बाद मैंने पाया कि मेरे शरीर पर उसी तरह के लगभग सैकड़ों आदमी चढ़ आए। मैंने उसने जब देखा कि जो है उसी की तरह ही बहुत सारे सैकड़ों आदमी चढ़ाए। मैं ज़ोर से चिल्ला उठा, वो जो है जल्द चिल्ला उठा मतलब चिल्लाने लगा कि कौन हो तुम, कौन हो तुम। मेरा चिल्लाना सुनकर वे लोग घबरा गए। वो जो है उनको लग रहा था, उनको लग रहा था कि जो है ये पता नहीं कौन राक्षस आ गया है और कौन चिल्ला रहा है। वो तो गुलिवर तो जो है उनकी भाषा जानता नहीं था और उनकी भाषा अलग थी क्योंकि वो लोग अलग देश के थे। चिल्लाते हुए घबरा गए और चीखते चिल्लाते हुए भागे। सोचने लगे कि जो ये चिल्ला रहा है क्या करने वाला है, इसलिए वहाँ के लोग भागने लगे इधर से उधर, इधर से उधर। मैंने उठने की कोशिश की तो कुछ धागे टूट गए। जब वो उठने की कोशिश कर रहा था तब जो है उसके कुछ धागे टूट गए। यह देखकर कुछ लोगों ने मुझ पर तीर चलाना शुरू कर दिया। कुछ लोगों ने उस पर तीर चलाना शुरू कर दिया। फ्रेंड्स, इसमें बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग स्टोरी है। फ्रेंड्स, इसको जल्दी से लाइक कर देना और शेयर ज़रूर कर देना क्योंकि आगे जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने जा रही है स्टोरी। तो अब आते हैं हम चैप्टर पे। तो लोगों ने मुझ पर तीर चलाना शुरू कर दिया। तो कुछ लोगों ने उस पर तीर चलाना शुरू कर दिया। अरे ये कौन राक्षस है, कौन चिल्ला रहा है, अरे इस पर इसको मारो मारो मारो, ऐसे नहीं करने लगते हैं। मतलब हम लोग हैं, जैसे कि मतलब कोई राक्षस आ जाए तो जो हम लोग को ऐसा लगेगा कि नहीं? मैंने सोचा चुपचाप लेटे रहना ही अच्छा है। वो जो गुलिवर था वो लेटे रहना ही, उसने सोचा कि जो है इससे अच्छा तो लेटे ही रहो, ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो अब देखिए आगे क्या हुआ। अब उन अद्भुत प्राणियों ने तीर चलाना बंद कर दिया। अब वो जो अद्भुत प्राणी थे, मतलब जो आठ इंच के जो लोग थे, उनने तीर चलाना बंद कर दिया। उनमें से एक थोड़ी दूर ऊंचाई पर खड़े होकर ज़ोर ज़ोर से चिल्लाकर कुछ कहने लगा। उसे क्या पता गुलीवर को कि क्या कह रहे हैं वो लोग, क्योंकि वहाँ की भाषा तो आती नहीं थी उसे। हाँ तो उसने कहने लगा, मैंने हाथ से इशारा किया कि मुझे अब उनकी भाषा समझ नहीं आ रही है। तो उसने जो है इशारा कर दिया हाथ से कि जो है मुझे तुम्हारी भाषा जो है मुझे समझ नहीं आ रही है। फिर जो है, फिर मैंने इशारा करके बताया कि मैं भूखा हूँ। फिर जो है उसने, गुलीवर ने क्या किया, उसने पेट की तरफ़ इशारा किया और जो है उससे इशारा करते हुए कहा कि जो है मुझे भूख लगी है। उन लोगों ने मेरे मुँह के पास सीढ़ी लगा दी। अब देखो अब देखो <laughs> उनके मुँह के पास सीढ़ी लगा दी। अब ये देखना हंसने की बात है। तो उनके मुँह के पास सीढ़ी लगा दी और सैकड़ों लोग टोकरियों में खाने की चीज़ ला लाकर मेरे मुँह में डालने लगे। <laughs> मैंने पानी पीने का इशारा किया तो मैंने पानी पीने का इशारा किया तो उन्होंने कई पीपे पानी के मेरे मुँह में उड़ेल दिए। फिर उन्होंने जो है उसके मुँह में बहुत सारा पानी का घड़ा भर के उसके मुँह में डाल दिया। फिर वे लोग बहुत हैरानी से मुझे देख रहे थे। मतलब उस, वो जो लोग थे वो उसको बहुत हैरानी से देख रहे थे और सोच सोच रहे थे कि इसका पेट है या कुआँ। <laughs> वो लोग सोच रहे थे कि हम लोग तो इतना सारा पानी उड़ेलते चले जा रहे हैं, लेकिन इसका पेट ही नहीं भर रहा है, पता नहीं क्या है इसका पेट है या कुआँ। <laughs> थोड़ी देर में मेरी पलकें भारी होने लगी और मैं सो गया। फिर उसकी पलकें भारी होने लगी, मतलब उसे नींद आने लगी तो वो सो गया। खड़खड़ की आवाज़ सुनकर मेरी नींद खुली। फिर उसको खड़खड़ की आवाज़ सुनाई दी और उसकी नींद खुल गई। तो मेरे आश्चर्य का ठिकाना ना रहा। फिर उसके आश्चर्य का ठिकाना बिल्कुल ना रहा कि एक गाड़ी एक गाड़ी में रखकर मुझे कहीं ले जा ले जाया जा रहा था। उसे आश्चर्य हुआ कि मुझे कहाँ ले जाया जा रहा है।
गाड़ी में रखकर उसे। उन छोटे छोटे लोगों की भीड़ हथियार लेकर मेरे साथ साथ चल रही थी। फिर जो है वो जो छोटे छोटे जो लोग थे वो उसके साथ जो है हथियार लेकर चल रहे थे कि जो है मतलब ये राक्षस है इसको कहीं कुएँ में फेंका है तो इसलिए गाड़ी में लेकर चल दिए वो लोग। तो अब देखना इंटरेस्टिंग होने जा रही है। फ्रेंड्स मैंने कहा था इंटरेस्टिंग होने जा रही है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब तो बनता ही है और पास वाला बेल आइकॉन तो ज़रूर दबा देना, क्योंकि वो बहुत पास में लगता है ना, इसलिए। जल्दी से दबा देना। चलिए आइए आगे शुरू करते हैं। पर साथ साथ चल रही थी। मैं समझ गया कि मुझे बंदी बना लिया गया। निवासियों की विशाल भीड़ मुझे देखने बंदी बना लिया गया। अब उसे लग रहा था कि जो मुझे लगता है मुझे बंदी बना लिया है। हाँ। अब मुझे पता चला कि यह लिलीपुट द्वीप है। अब उसे पता चला कि वो जो देश था वो लिलीपुट द्वीप था। हाँ। वहाँ के निवासियों की विशाल भीड़ मुझे देखने के लिए उमड़ पड़ी। फिर जो वहाँ की जो बड़ी सी जो भीड़ थी वो जो है उसे देखने के लिए आ गई। हाँ, मेरे पहाड़ जैसे भारी भरकम शरीर को देखकर लोग आश्चर्यचकित थे। लिलीपुट के सभी मकान तो बिल्कुल खिलौने जैसे थे। मतलब जैसे नहीं आप गुड्डे गुड़ियों से खेलते हो तो उसके मकान होते हैं मतलब वो वैसे खिलौने जैसे थे वहाँ के मकान। वहाँ के राजा ने मुझे एक पुराने मंदिर में कैद कर लिया। उनके पास तो कोई जगह नहीं थी कैद करने की तो उन्होंने आ, जो है पुराने मंदिर में कैद कर लिया। फिर देखिए क्या होता है। लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और पास वाला बेल आइकॉन ज़रूर दबा देना। तो जिस तरह वे लोग मेरे भारी भरकम शरीर को देखकर आश्चर्यचकित थे, उसी तरह मैं भी उनकी छोटी सी दुनिया देखकर हैरान था। जैसे वो लोग जो है उनसे भारी भरकम देख के जो है बहुत डर रहे थे, वैसे वो भी जो है उसकी दु, उनकी दुनिया देख रहा था। फिर देखिए क्या होता है। एक दिन की बात है, कुछ शरारती लोग मुझ पर तीर चलाने लगे। एक तीर मेरी आंख पर लगा। फिर जो है कुछ लोग जो है तीर चलाने लगे और उसके उनके तीर जो है उसकी आंख पर लग गए। यह देखकर सिपाहियों ने छह व्यक्तियों को गिरफ्तार कर ली कर मुझे सौंप दिया। फिर जो है कुछ लोगों ने आ, कुछ व्यक्तियों ने जो है छह व्यक्तियों को गिरफ्तार करके उसको दे दिया कि लो तुम इसे खा लो।
पाँच तो तो मैंने अपने कोट की जेब में रख लिया। फिर कुछ तो जो है कोट की जेब में रख लिया। एक तो उंगलियों में पकड़कर मुँह में ले जाने लगा। फिर जो है मुँह में ले जाने लगा, एक को जो है मुँह में ले जाने लगा। अब देखिए आगे क्या होता है। पकड़कर मुँह में ले जाने लगा। वह आदमी डर के मारे बुरी तरह चीखने चिल्लाने लगा। तो मैंने उसे ज़मीन पर छोड़ दिया। मुझसे छुटकारा पाते ही वह गिरते पड़ते वहाँ से भागा। राजा ने सब यह यह सब सुना तो उसने मेरी बहुत प्रशंसा की। प्रशंसा मतलब तारीफ़ की उसकी बहुत की जो है, अरे वाह, कितना अच्छा है ये। हम्म तो बहुत प्रशंसा की। राज दरबार के कुछ व्यक्ति मेरे खाने पीने की खर्च खर्च को देखकर सोचने लगे कि इस तरह तो देश में अकाल अकाल पड़ जाएगा। अकाल मतलब आ, खाने की कमी रह जाएगी, फ़सल कोई उगी ना उगी है ना, तो ऐसा हो जाएगा, अकाल पड़ जाएगा। वे विषैले विषैले तीरों से मेरी हत्या कर देना चाहते थे। विषैले मतलब जहरीले, हाँ विषैले तीरों से मतलब जहरीले तो तीरों से उसकी हत्या कर देना चाहते थे। मतलब इतना सारा खाता है वो तो हम लोग के एक महीने के खाने के बराबर है। एक महीने का खाना वो एक दिन में खा जाता है, तो ऐसे तो अकाल पड़ जाएगा पूरे देश में। हाँ तो वो हत्या कर देना चाहते थे, जहरीले तीरों से हत्या कर देना चाहते थे, परंतु राजा उनकी बातों में नहीं आया। फिर जो है राजा उनकी बातों में नहीं आया। क्या राजा ने क्या कहा कि अरे छोड़ो, ये लोग तो ऐसे ही हैं। हाँ नहीं आया। उसने मेरे खाने पीने की सारी ज़िम्मेदारी अपने ऊपर ले ली। वो देखो राजा इतना अच्छा था कि जो है उसकी सारी ज़िम्मेदारी खाने पीने की उसने अपने ऊपर ले ली। और छह विद्वानों को मुझे उस देश की भाषा सिखाने के लिए नियुक्त नियुक्त कर दिया। मतलब जो है उनको कुछ छह विज्ञान विद्या विद्वानों को मतलब छह विद्यार्थी थे, मतलब जो विद्वानों थे उन्होंने उनको काम दे दिया राजा ने उसको वहाँ की भाषा सिखाने के लिए। हाँ वे लोग मेरे व्यवहार व्यवहार और स्वभाव से बहुत खुश थे। अब वे निडर होकर मेरे पास आते। एक दिन एक दिन एक दिन मैंने राजा से प्रार्थना की कि वे मुझे छोड़ दें। राजा ने मेरी प्रार्थना इस शर्त पर स्वीकार कर ली स्वीकार कर ली। फिर स्वीकार की कि मैं कि मैं बादशाह की आज्ञा के बिना कहीं ना जाऊँ और किसी देश के साथ युद्ध छिड़ जाने पर लिलीपुट वासियों की मदद करूँ। कुछ दिनों बाद मुझे खबर मिली कि पड़ोसी देश ब्लेफुस्कू के बादशाह ने एक शक्तिशाली जहाज़, जहाज़ी बेड़ा लिया है और वह लिलीपुट की पर चढ़ाई करने का मौका ढूंढ रहा है। शर्त के अनुसार मैंने उन लोगों की मदद की योजना बनाई। अब देखिए अब देखिए आगे बढ़ते हैं हम। मैं कुछ मैं कुछ मैं कुछ रस्सियों और कांटे लगे ब्लेफुस्कू की खाड़ी को और चल दिया। यह खाड़ी उन लोगों के लिए एक महासागर के समान थी, लेकिन मेरे लिए कोई विशेष गहरी न थी। खाड़ी में घुसकर मैंने वहाँ खड़े सभी जहाज़ों को कांटे में फंसा लिया और मैंने खींचते खींचते लिलीपुट की ओर चल दिया। ब्लेफुस्कू के सैनिकों ने मेरे ऊपर तीरों की बौछार कर दी, लेकिन उनका मेरे ऊपर क्यों कोई असर न हुआ, क्योंकि मैंने चमड़े का कोट पहन रखा था और चश्मा लगा रखा था। ब्लेफुस्कू के जहाज़ों को लेकर जब मैं लिलीपुट की खाड़ी में पहुँचा तो वहाँ के राजा और लोगों ने प्रसन्नता से उछल उछल कर मेरा स्वागत किया। सच राजा ने मुझे अपने देश की सबसे बड़ी उपाधि के सम्मानित किया। एक दिन मैं खाड़ी के किनारे घूम रहा था कि मैंने पानी में एक बड़ा तख्ता तैरता हुआ देखा। ध्यान से देखने देखने पर पता चला कि वह एक उल्टी नाव, उल्टी हुई नाव थी। उसे देखकर मैं खुशी से नाच उठा।
यह नाव मेरी आशाओं की ज्योति थी ज्योति थी। कुछ दिनों बाद मैंने, कुछ दिनों बाद मैंने राजा से अपने देश लौटने की आज्ञा मांगी। उन्होंने बड़े प्रेम से मुझे विदा कर दिया, विदा किया और बहुत सी भोजन सामग्री मेरी नाव पर रख, रखवा दी। मार्ग में मुझे मेरे देश का जहाज़ मिल गया और मैं अपने देश वापस लौट आया। आज भी मैं अपनी उस विचित्र यात्रा को नहीं भूल पाता हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, आपको मज़ा आया इस स्टोरी में? तो चलिए हम संदेश पढ़ते हैं। हमें ज़रूरतमंदों की मदद करनी चाहिए और मेहमानों का आदर सत्कार करना चाहिए। अब चलिए हम शब्दार्थ पढ़ते हैं। यात्रा, सफ़र, प्राणी, जीव, ज्योति, रोशनी, तानत, जिसको सम्मान मिले। सम्मानित थोड़ा सा छुप रहा है फ्रेंड्स, तो इसलिए थोड़ा धीमे पढ़ रही हूँ। सम्मानित, जिसको सम्मान मिले। चारों ओर समुद्र से घिरा टापू। आकृति, आकार, भरी भरकम, बड़ी डील डौल वाला, उपाधि, पदवी, प्रशंसा, तारीफ, पीपा, ढोल के आकार का बड़ा बर्तन, चकनाचूर, तहस नहस, विचित्र, अनोखा, विषैला, जहरीला। सो फ्रेंड्स, मैंने आपको बताया था ना, विषैला मतलब जहरीला, व्यवहार, बर्ताव। तो चलिए फ्रेंड्स, आपको मज़ा आई इस स्टोरी में? तो फ्रेंड्स लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और पास वाला बेल आइकॉन ज़रूर दबा देना ताकि आपको मेरी वाली स्टोरीज मिलती रहे। Friends bye.